दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का online Adda for study YouTube channel पे। जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं, किसी भर्ती संबंधित कोई भी जानकारी होती है आप सभी को ONLINE ADDA For Study channel के माध्यम से दी जाती है। और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कई बड़ी और लेटेस्ट अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है TGT PGT भर्ती को लेकर। इस वीडियो में हम बात करेंगे TGT PGT भर्ती की EXAM DATE के बारे में, जहां से जानकारी मिली है। साथ ही अगर बात की जाए यहाँ पे खंड शिक्षा अधिकारी भर्ती को लेकर उसके विज्ञापन, साथ ही उससे संबंधित तमाम उसकी योग्यताएं और उसके अलावा प्रक्रिया के बारे में बात करेंगे। चवालीस हज़ार पदों पर भर्ती के बारे में। तो वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि जानकारी आप सभी को online Adda for Study channel के माध्यम से रियल ऑथेंटिक सबसे पहले मिलती रहे। आगे बढ़ने से पहले हम बात करने वाले हैं SSC GD की बेस्ट बुक के बारे में, जो कि चक्षु प्रकाशन की है। अगर आप SSC GD में एक सीट लेना चाहते हैं तो चक्षु प्रकाशन की बेस्ट बुक परचेस करना बिल्कुल ना भूलें, जिसमें आपको मिलते हैं अट्ठाईस सौ से ज़्यादा question, three previous year paper, hundred percent आपके सिलेबस पर आधारित, साथ ही बेस्ट क्वालिटी के साथ। ये आपको STUDY गाइड देखने के लिए मिलती है, जिससे कि आप जो भी पढ़ें थ्योरी के साथ पढ़ें और हमेशा थ्योरी के साथ पढ़ा हुआ याद भी रहता है। साथ ही इस बुक के अंदर आपको मिलता है चैप्टर वाइज थ्योरी और साथ ही चैप्टर वाइज क्वेश्चन भी, और सभी क्वेश्चन की सटीक उत्तरमाला, साथ ही उत्तरमाला के साथ आपको देखने के लिए मिलते हैं व्याख्यात्मक उत्तर, जिससे कि आपका आंसर कभी गलत ना हो, डिटेल के साथ आपको याद भी हो। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पाए हैं, सभी क्वेश्चन और क्वेश्चन के आंसर के साथ उत्तरमाला भी आपके सामने है। और अपनी प्रिपरेशन को और बेहतर बनाने के लिए आप परचेस कर सकते हैं SSC GD की गाइड के साथ SSC GD के लिए चक्षु प्रकाशन का प्रैक्टिस सेट। इन सभी का लिंक आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। इनको अगर आप चाहें तो AMAZON या FLIPKART से परचेस कर सकते हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में है, या फिर अपने नज़दीकी स्टोर से भी जाकर इसको ले सकते हैं। शुरुआत करेंगे सबसे पहली अपडेट के बारे में, जो कि संबंधित है TGT PGT भर्ती की EXAM DATE के बारे में। TGT PGT भर्ती की EXAM DATE के बारे में एक बड़ी जानकारी देखने के लिए मिली है और जो भी ऑथेंटिक न्यूज़ होती है वही मैं आप सभी को देता हूं। जैसा कि आप जानते हैं कि TGT PGT भर्ती के लिए उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड के माध्यम से एक के बाद एक नए नोटिस जारी किए जा रहे हैं। पिछले एक सप्ताह के अंदर कई भर्तियों को लेकर उनके माध्यम से नोटिस जारी हुए हैं और चयन बोर्ड की तरफ से लगातार तमाम उन भर्तियों को लेकर काम किया जा रहा है। लेकिन वहीं दूसरी तरफ अगर बात की जाए TGT PGT भर्ती 2022 के बारे में, जिसके आवेदन लेने के बाद से लगातार अभ्यर्थी परीक्षा की तारीखों का इंतजार कर रहे थे, अब उसको लेकर भी जानकारी सामने निकल कर आ चुकी है। और साथ ही मैं आप सभी को बताऊंगा कि TGT PGT की भर्ती परीक्षा कब तक देखने के लिए मिल रही है, तारीखों के बारे में भी हम बात करेंगे। लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं, जैसा कि जानते हैं आप, TGT PGT को लेकर लगातार चयन बोर्ड के माध्यम से काम किया जा रहा है। आज भी इस संबंध में जानकारी लेने का प्रयास हुआ कि TGT PGT भर्तियों के बारे में लगातार चयन बोर्ड के माध्यम से एक के बाद एक नया नोटिस जारी किया जा रहा है, चाहे वो 2016 की भर्ती हो या फिर प्रधानाचार्य की भर्ती या फिर और भी भर्तियों से संबंधित। लेकिन TGT PGT 2022 का स्टेटस क्या है, तो उसके बारे में अधिकारियों की तरफ से बताया गया कि TGT PGT 2022।
की जो भर्ती को लेकर कार्य है, जो काम हो सकते हैं अधिकारियों के माध्यम से, उन कामों को यहाँ से करने का प्रयास किया जा रहा है। मतलब ये है कि जो TGT PGT भर्ती पिछले तीन महीनों से रुकी पड़ी थी, अब धीरे धीरे करके उसकी फाइल को फिर से खोला जा रहा है और जो भी संबंधित कार्य हो सकते हैं उनको यहाँ से करने की जो तैयारियाँ वो शुरू की जा रही हैं। क्योंकि वो भी जानते हैं कि TGT PGT भर्ती के अगर लिए अगर परीक्षा करवानी है और उनके पास अगर सदस्य समय से आ जाते हैं तो परीक्षा करवाने के लिए लगभग 30 से 40 दिन तो बड़ी आसानी से लग जाएंगे उसकी तैयारी कराने में। इसी वजह से अब अधिकारियों के माध्यम से TGT PGT को लेकर भी काम किया जा रहा है, जैसे कि 2016 की भर्ती हो या फिर प्रधानाचार्य की भर्ती। तो ऐसे में जानकारी देखने के लिए मिली कि कब तक TGT PGT की परीक्षा करवाए जाने की योजना है चयन बोर्ड के माध्यम से। तो चयन बोर्ड के अधिकारियों ने दो टूक जवाब दिया। उनका कहना यह है कि हम तो जब NOTIFICATION जारी किया था तभी से उम्मीद कर रहे थे कि ये परीक्षा जल्द करवा लेंगे, लेकिन शासन की मंशा के चलते भर्ती पिछले तीन महीनों से लटकी हुई है। उनकी तरफ से अभी तक जो नियुक्ति का प्रोसेस है वो शुरू नहीं किया गया है। हाल ही में उप सचिव की नियुक्ति हुई है, जिसको लेकर वो भी कहीं ना कहीं आश्वस्त हैं और उप सचिव के माध्यम से बताया भी गया है कि अगर सब कुछ ठीक रहता है तो शासन इसको लेकर आने वाले कुछ ही समय में सदस्यों को यहाँ पे भेज सकती है, लेकिन भेजना ना भेजना वो डिपेंड करेगा शासन के ऊपर। मैं आपको जानकारी दे रहा हूँ चयन बोर्ड के माध्यम से कि चयन बोर्ड क्या कहता है। चयन बोर्ड की तरफ से बताया जा रहा है कि वो जल्द से जल्द परीक्षा कराने के लिए तैयारी कर रहे हैं। अगर यहाँ पे ऐसे में सदस्यों की नियुक्ति हो जाती है तो TGT PGT परीक्षा कराने के लिए चयन बोर्ड की पूरी कोशिश होगी कि फरवरी के लास्ट में या फिर मार्च के स्टार्टिंग में TGT PGT 2022 की परीक्षा करवा ली जाए। चयन बोर्ड के अधिकारियों की माने तो अभी भी उनके माध्यम से दावा किया जा रहा है कि अगर हमारे पास में सदस्य दिसंबर के पहले सप्ताह में आ जाते हैं या फिर 10 दिसंबर से पहले भी आ जाते हैं, तब भी वो इस परीक्षा को कराने के लिए दिसंबर जनवरी का समय लेंगे और फरवरी में बड़ी आसानी से परीक्षा करवा सकते हैं। अगर कोई विशेष परिस्थिति परिस्थिति फंसती भी है तब भी इस परीक्षा को मार्च के पहले सप्ताह के अंदर करा के ख़त्म करा लिया जाएगा, क्योंकि यहाँ पे ज़्यादा समय तक परीक्षा चलती नहीं है, सिर्फ यहाँ पे चार दिनों का आपको समय देखने के लिए मिलेगा। तो चयन बोर्ड के अधिकारियों की माने तो TGT PGT परीक्षा के लिए जल्द से जल्द कराए जाने को लेकर तैयारियां की जा रही हैं, लेकिन इसमें एक एडवांटेज यही होगा कि उनके पास में सदस्य आ जाएं। तो आप सभी को भी ध्यान में रखना होगा, ऐसा ना हो कि परीक्षा की तारीखें आ जाएं और आप फिर इंतजार करें कि थोड़ा और समय मिल जाए, क्योंकि अब आपको TGT PGT भर्ती के लिए ज़्यादा समय नहीं मिलेगा और सदस्य अगर आ गए तो फिर बिल्कुल भी समय नहीं है, क्योंकि यहाँ पे चयन बोर्ड के अंदर हाल ही में उप सचिव की नियुक्ति भी हुई है। तो उम्मीदें बहुत हैं कि जल्द आप सभी के सामने TGT PGT परीक्षा के लिए भी चयन बोर्ड के माध्यम से अनाउंसमेंट देखने के लिए मिल सकती है। बस इंतजार किया जा रहा है सदस्यों की नियुक्ति को लेकर। बाकी जो भी अपडेट होगी मैं आप सभी को देता रहूंगा। बात कर लेते हैं अपनी अगली अपडेट के बारे में, जो कि संबंधित है खंड शिक्षा अधिकारी भर्ती के लिए।
खंड शिक्षा अधिकारी भर्ती एक ऐसी भर्ती होती है जहां से बीएड करके आप शिक्षक तो बड़ी आसानी से बन सकते हैं। हालांकि आजकल शिक्षक बनना भी आसान नहीं है, लेकिन आमतौर पर बीएड करने वाले अभ्यर्थियों का सपना यही होता है कि वो शिक्षक बने। लेकिन अगर आप बीएड करने के बाद में अधिकारी बन जाएं तो इससे बड़ी बात क्या हो सकती है। और ये मौका आपको देती है खंड शिक्षा अधिकारी भर्ती। खंड शिक्षा अधिकारी भर्ती को लेकर कई दिनों से बहुत सारे अभ्यर्थी पूछ रहे थे कि सर इसका विज्ञापन कब तक जारी होगा, साथ ही इसकी योग्यता और चयन कैसे देखने के लिए मिलता है। जिन्होंने पिछली बार दिया होगा उनको पता होगा कि खंड शिक्षा अधिकारी भर्ती के अंदर बीएड वाले अभ्यर्थी आवेदन करते हैं। ग्रेजुएशन प्लस बीएड आपका होना चाहिए। इसमें किसी प्रकार का कोई भी सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन आपका नहीं मांगा जाता है। बस आपके पास ग्रेजुएशन हो, साथ में आपके पास बीएड हो, बस आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। ना आपको टीईटी मांगते हैं और ना ही यहाँ पे आप सभी से मांगा जाता है कोई भी कॉम्बिनेशन। अगर बात की जाए इसकी चयन प्रक्रिया के बारे में, तो इसकी जो चयन प्रक्रिया आपको देखने के लिए मिलती है वो आपकी यहाँ से प्री और मेंस के आधार पर देखने के लिए मिलती है। प्री आपका होगा, फिर आप प्री क्वालिफाई करेंगे, फिर उसके बाद में आपको मेंस देखने के लिए मिलता है। फिर दोनों परीक्षा के बाद में मेरिट बनती है और फिर यहाँ से आपका चयन होगा। अगर बात की जाए परीक्षा के प्रारूप के बारे में, तो ऑब्जेक्टिव आपकी प्री परीक्षा देखने के लिए मिलती है, फिर आपका यहाँ से मेंस करवाया जाता है। जीएस के यहाँ पर थर्टी क्वेश्चंस भी आप सभी को देखने के लिए मिलते हैं खंड शिक्षा अधिकारी भर्ती के अंदर। तो ऐसे में अगर बात की जाए तीस एल टी ग्रेड में होते हैं। हम बात करें यहाँ पे खंड शिक्षा अधिकारी भर्ती को लेकर, तो खंड शिक्षा अधिकारी भर्ती के अंदर क्या होता है कि 120 क्वेश्चन देखने के लिए मिलते हैं, जबकि आपके 300 नंबर के होते हैं। लिखित परीक्षा में आपको 120 मिनट का समय दिया जाता है। तो यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग भी आपको देखने के लिए मिलती है। तो ये पूरा का पूरा आपका एग्जाम का पैटर्न हो जाता है प्री का। फिर बाद में आप सभी का मेंस देखने के लिए मिलता है। जब आपका मेंस होता है तो उसमें सामान्य अध्ययन देखने के लिए मिलता है, जो कि लगभग 200 नंबर का होता है, तीन घंटे का आपको समय मिलता है। फिर उसके बाद में ये जो आपका मेंस होगा वो लिखित परीक्षा देखने के लिए मिलती है और फिर आप सभी का ऑब्जेक्टिव होता है, ठीक है। साथ में यहाँ पे आपका दूसरा पार्ट देखने के लिए मिलता है सामान्य Hindi का। जो सामान्य Hindi के क्वेश्चन होते हैं वो 200 देखने के लिए मिलते हैं, 200 अंक होते हैं क्वेश्चन, इसमें आपको 100-100 अंक के देखने के लिए मिलेंगे। और कुल मिलाकर यहाँ पे 400 नंबर का आपका पेपर होता है और तीन-तीन घंटों के 6 घंटे के आपके पेपर करवाए जाते हैं। फिलहाल ये जानकारी होती है खंड शिक्षा अधिकारी भर्ती को लेकर। अगर बात की जाए इसके विज्ञापन के बारे में, तो विज्ञापन इसका जल्द जारी कर दिया जाएगा। लगभग यहाँ पे 200 के आसपास आपको पद देखने के लिए मिलेंगे, लेकिन इसके विज्ञापन में एक समस्या है, वो ये है योग्यता का विवाद होना। हालांकि एलटी और इसमें फ़र्क इतना है कि यहाँ पे सिर्फ एक ही जो आप सभी की योग्यता होती है, एलटी ग्रेड के अंदर हर एक सब्जेक्ट की अलग-अलग योग्यता होती है, जिसके चलते उसमें ज़्यादा समय लग रहा है। लेकिन खंड शिक्षा अधिकारी भर्ती में इतना नहीं लगेगा। अगर सब कुछ ठीक रहा तो दिसंबर महीने के अंदर इसका विज्ञापन भी आ सकता है। बात कर लेते हैं अपनी अगली अपडेट के बारे में, जो कि संबंधित है चवालीस हज़ार पदों पर नई भर्ती के बारे में। और ये जो आप सभी को चवालीस हज़ार भर्ती देखने के लिए मिलती है, बिहार से आने वाली है। बिहार पुलिस के अंदर चवालीस हज़ार पदों पर नई भर्ती आने वाली है। ये इसकी जो योग्यता देखने के लिए मिलेगी इसको लेकर भी यहाँ बताया जाता है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने दस हज़ार चार उनसठ नए पुलिसकर्मियों के नियुक्ति पत्र देने के साथ ही यहाँ पे कार्यक्रम के अंदर उनके माध्यम से बताया गया कि इतनी इतनी जो भर्तियाँ वो की गई हैं। इसके अलावा और भी बहुत सारी जानकारी लिखी हुई है, लेकिन जो काम की जानकारी वो आपको यहाँ से देखने के लिए मिलती है। नीतीश कुमार के माध्यम से दस हज़ार जो पुलिसकर्मी उनको नियुक्ति पत्र दिया और इसी कार्यक्रम के माध्यम से उन्होंने बताया कि चवालीस हज़ार पदों पर जो भर्तियाँ वो देखने के लिए मिलेंगी। सीएम ने इस भर्ती को लेकर आवश्यक कार्रवाई किए जाने को लेकर दिशा निर्देश जारी कर दिए हैं। वहीं दूसरी तरफ बात की जाए यूपी पुलिस भर्ती को लेकर जारी नोटिस के बारे में, उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती प्रोन्नत बोर्ड के माध्यम से एक नोटिस जारी करते हुए जानकारी दी गई है। लिखा हुआ है सत्रह नवंबर 2022 कल की तारीख में नोटिस जारी हुआ है। पुलिस एवं महिलाओं के उत्तर प्रदेश पुलिस में पुलिस उप निरीक्षक गोपनीय को लेकर दो सौ पचानवे पदों के लिए और इसके अलावा उप निरीक्षक गोपनीय सतर्कता के बारे में 20 पदों के लिए यहाँ से जो परीक्षा वो देखने के लिए मिली थी। लगभग यहाँ से 625 पदों पर सहायक निरीक्षकों की भर्ती देखने के लिए मिलती है, जिसके बारे में लिखा हुआ है। कुल मिलाकर यहाँ पे अगर बात की जाए इनकी टंकन परीक्षा में सफल पाए गए अभ्यर्थियों के पद हेतु आवेदन पत्र विकल्प देने के लिए अभ्यर्थियों के आशुलिपि परीक्षा जनपद लखनऊ परीक्षा के केंद्रों पर देखने के लिए मिलेगी, जो कि तेईस ग्यारह चौबीस ग्यारह दो हज़ार बाईस को करवाया जाना प्रस्तावित है, जिसके बारे में जानकारी दे दी गई है। वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब।